स्वागत है आप सभी का gs magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, इस सेशन के माध्यम से हम लोग लगातार Bihar Police परीक्षा 21,391 पदों के लिए जो एग्जाम दिसंबर महीना से शुरू होने जा रहा है, लगातार हम लोग ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय raushananand सर के द्वारा जो Bihar Police के लिए मॉडल प्रैक्टिस सेट तैयार किया गया है, पिछले सेशन के माध्यम से हम लोगों ने मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर 3 तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। दिवाली को लेकर के क्लास आपका बंद था, जिससे आपका क्लास 11-12 को नहीं मिल पाया था। आज के इस पुनः सेशन के माध्यम से हम लोग सर के मॉडल प्रैक्टिस बुक से प्रैक्टिस सेट नंबर 4 को हम लोग सॉल्व करेंगे। कंप्लीट रूप से 100 प्रश्न इस सेशन के माध्यम से सॉल्व करेंगे। तो आप सभी इस सेशन के साथ जरूर जुड़िए अगर आप इस बार Bihar Police में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो, ठीक है, सेशन से जरूर जुड़िए। और आप सभी लोग जानते हैं कि टेस्ट का जो पीडीएफ होता है क्लास से 1 से 2 घंटा पहले आपको टेलीग्राम पर दे दिया जाता है, ताकि वहां से आप पहले प्रश्न को सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद क्लास के माध्यम से आप अपना आंसर मिला लीजिए। उम्मीद करते हैं सीरियस स्टूडेंट प्रश्न सॉल्व कर लिए होंगे और क्लास के माध्यम से आप सभी जरूर अपना आंसर मिलाइए कि आपका प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में कितना स्कोर हो पा रहा है। तो ज़्यादा समय व्यर्थ न करते हुए हम लोग आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर इस चैनल से जुड़ जाइए। अगर आप free of cost Gyan Bindu GS academy माननीय raushananand सर के प्रैक्टिस सेट क्लास नोट्स के प्रश्नों को सॉल्व करना चाहते हैं तो ठीक है, तो आइए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं, प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, हमें गरीबों पर दया करनी चाहिए, इसमें रेखांकित शब्द है। देखिए हिंदी से प्रश्न है, हमेशा 7 से 8 9 प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है हिंदी से। लगाइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि हमें गरीबों पर दया करनी चाहिए, रेखांकित शब्द क्या है? तो एक प्रकार का संज्ञा है। क्या है? संज्ञा है। और संज्ञा में भी कौन सा संज्ञा है? तो जातिवाचक संज्ञा, आप लोग ध्यान रखिएगा, जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न मिलाइए 2 नंबर, नियति का पर्यायवाची शब्द है। नियति का पर्यायवाची शब्द आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, नियति का पर्यायवाची शब्द आपका भाग्य हो जाएगा। क्या होगा? भाग्य होगा, जो आपके प्रश्न के ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी 2 नंबर प्रश्न के लिए जो लोग भी आ, सही किए हैं बिल्कुल आपका सही जवाब है, ठीक है। चलिए तीसरे नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिए, आरोह का विलोम है।
देखिए पर्यायवाची और विलोम से हमेशा आपके प्रश्न पूछा जाता है। आरोह का विलोम शब्द हो जाएगा अवरोह, अवरोह हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, जो आपके ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। तो तीन नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, तो ध्यान रखिएगा यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, रहा बात आरोह जो है, ध्यान रखिएगा आरोह जो है, आरोह शब्द का अर्थ क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा चढ़ना या सवार होना। ठीक है, चढ़ना या सवार होना, इस बात को ध्यान रखिएगा। और इसका विलोम जो अवरोह हो जाएगा, तो अवरोह का अर्थ क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा उतरना, उतरना हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए होगा तीन नंबर प्रश्न का सही जवाब। चौथा नंबर प्रश्न आपके सामने है, अनेकार्थी शब्दों का कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म सही नहीं है, यानी कि गलत कौन सा है। ठीक है, गलत आप सभी को बताना है। ध्यान रखिएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जो आपका भव का अनेकार्थी शब्द होगा संसार, जन्म, क्षेत्र, उत्पत्ति होगा। ठीक है, संदेह नहीं होगा, रहस्य नहीं होगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर डी होगा आपके चार नंबर प्रश्न का सही जवाब, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है पांचवा नंबर, निस्पृह का अर्थ बताइए, इसका अर्थ क्या होता है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, जो इच्छा रहित हो उसे ही क्या कहते हैं, निस्पृह कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए आपके पांच नंबर प्रश्न के ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है जो इच्छा रहित हो। ठीक है, तो पांच का सही जवाब अगर आप ऑप्शन बी लगाए हैं, बिल्कुल आपका सही जवाब है। ठीक है ना, चलिए यहाँ पर देख लीजिए, आपसे हमेशा Bihar police में पैसेज से प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, यहाँ पर कहा है डायरेक्शन में आपको छः से सात रीड द पैसेज, यानी कि carefully and answer the question that follow. और देखिए टॉपिक आपको दे दिया गया है काठमांडू। इस पैसेज को आपको पढ़ना है। अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगा करके इस पैसेज को पढ़िएगा तो आसानी से आप प्रश्न का आंसर बता सकते हैं। ठीक है, और देखिए यहाँ पर आपको पैसेज पढ़ने के लिए आप वीडियो को स्टॉप कीजिए और आप आसानी से पैसेज को पढ़ लीजिए। ठीक है, और आप सभी को आंसर लगाना है इसका। और देखिए आंसर क्या होगा, छवें नंबर प्रश्न जब पूछा है आपसे, यानी कि पैसेज आपसे दे करके प्रश्न पूछा है, तो ध्यान रखिएगा प्रश्न आपसे पूछा है कि what type of city is Kathmandu, type आपसे पूछ लिया गया है। तो देखिए आपके छह नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा प्रश्न के अकॉर्डिंग आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, ध्यान रखिएगा।
A regalious city of narrow street हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न आपका पैसेज से ही है, सात नंबर, व्हाट जो डज रिंग्स यानी कि ring with a road imply, बताइए सात नंबर प्रश्न का सही जवाब। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। क्या है तो it implies road around the dome, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है आपका आठ नंबर, भारत का प्रवेश द्वार किस शहर को कहा जाता है? देखिए भारत का प्रवेश द्वार का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी मुंबई को कहा जाता है, ठीक है। सात टापुओं का शहर भी किसे कहा जाता है? मुंबई को ही कहा जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा श्रीनगर को झीलों का नगर कहा जाता है, श्रीनगर को झीलों का नगर। और कोची, कोची आप लोग ध्यान रखिएगा अरब सागर की राजधानी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कोलकाता को डायमंड हार्बर या महलों का शहर कहा जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, ध्यान रखिएगा। नौवां नंबर प्रश्न है, सार्वजनिक धन का संरक्षण किसे कहा जाता है? सार्वजनिक धन का संरक्षण का बात किया जाए तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है 148 से लेकर के 151 तक भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित है, ठीक है। चलिए अनुच्छेद ध्यान रखिएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है? बताइए किसके तहत? तो अनुच्छेद बयासी आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय ने कार्य के स्थान और शैक्षणिक संस्थाओं में महिलाओं के साथ होने वाले यौन प्रताड़न से सुरक्षा प्रदान करने हेतु दिशा निर्देश कब जारी किए? कब जारी किए? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ संतानवे आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा ग्यारह नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है बारह नंबर, पृथ्वी की कुल सतह जो पानी से ढका है, पानी से कुल कितना सतह ढका है? तो ध्यान रखिएगा इकहत्तर प्रतिशत सतह ढका है, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है तेरह नंबर, निम्न में से किस महाद्वीप से होकर कर्क रेखा, विषुवत रेखा तथा मकर रेखा तीनों गुजरती है? और आप सभी जानते हैं कि एक अक्टूबर के दिन आपके Bihar Police के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी गया था। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, अफ्रीका। अफ्रीका आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, यहीं पर एक पॉइंट और आप लोग ध्यान रखें, अफ्रीका जो है ना एशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है चौदह नंबर, वायुमंडल में किस गैस का प्रतिशत सर्वाधिक है? वायुमंडल में पूछा गया है। आप सभी जानते होंगे वायुमंडल का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा, यानी कि नाइट्रोजन का प्रतिशत क्या है, अधिक है, अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन है, ठीक है। इक्कीस प्रतिशत आपका ऑक्सीजन हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपके प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत रेखा पर कब आ, किस दिन पड़ती है? सीधी आपसे पूछा गया है, तो इक्कीस मार्च तेईस सितंबर ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर देख लीजिए, यानी कि इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर, ए और दो कोट के माध्यम से पहला और देख लीजिए यहाँ पर पहला और दूसरा ऑप्शन डी में दिया गया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है सोलह नंबर, हमारे सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो आठ ग्रह है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। सौरमंडल में कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह है, बुध, शुक्र, बृहस्पति, मंगल, ठीक है, पृथ्वी हो जाएगा, शनि, वरुण, ध्यान रखिएगा अरुण, यानी कि यूरेनस तथा नेपच्यून, ठीक है। ये आठ ग्रह हैं हमारे वायु सॉरी सौरमंडल में, ठीक है। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, राजस्व आय के लिए स्थायी बंदोबस्त ब्रिटिश क्षेत्रों में कब लागू किया गया? <coughs> सॉरी कब लागू किया गया? देखिए इस प्रश्न का सही जवाब आपका बी होगा सत्रह सौ तिरानवे, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। बिहार, बंगाल, उड़ीसा एवं बनारस में लागू किया गया था, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त की योजना जॉन शोर ने बनाया था। किसने बनाया था? जॉन शोर ने बनाया था, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू किया था, ठीक है। ऑप्शन बी होगा आपके सत्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब। अठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी? देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुआ था। और प्रथम अध्यक्ष से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, व्योमेश चंद्र बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और कांग्रेस का जो दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी में ध्यान रखिएगा दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में कलकत्ता में हुआ था, यह भी बात आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में किस रंग का झंडा बिरसा मुंडा राज्य का प्रतीक था? बिरसा मुंडा राज्य का प्रतीक सफेद रंग का झंडा था, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ध्यान रखिएगा। बीस नंबर प्रश्न, मंगल पांडे का संबंध किस नेटिव इन्फेंट्री से था? बताइए किससे था? ध्यान रखिएगा आप लोग, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, ठीक है, इन्फेंट्री। ऑप्शन नंबर सी होगा 20 नंबर प्रश्न का सही जवाब। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर ध्यान रखिएगा 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, को मंगल पांडे ने बैरकपुर में गाय की चर्बी मिले कारतूस को मुंह से काटने से मना कर दिया था, ठीक है। और उन्होंने लेफ्टिनेंट बाग, ध्यान रखिएगा, लेफ्टिनेंट बाग एवं मेजर ह्यूमसन को गोली मारकर क्या कर दिया था, तो हत्या कर दिया था। इस बात को ध्यान रखिएगा, जिसके लिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू होने से पहले 8 अप्रैल आप लोग ध्यान रखिएगा अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई थी, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है, तीन संख्या है एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है और उनका महत्तम समावर्तक 12 है, तो संख्याएं कौन सी है। देखिए इसका महत्तम समावर्तक कितना है, यानी कि एच सी एफ कितना है, तो एच सी एफ आपका 12 दिया गया, ठीक है। लेकिन वास्तव में एक दो और तीन का एच सी एफ कितना हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा 12 होगा, सॉरी एक होगा, क्या होगा, एक होगा। तो 12 एक से कितना गुना है, तो देखिए एक से 12 12 गुना है, तो पहला संख्या 12 हो जाएगा, दूसरा में है दो से गुणा कीजिएगा तो 24 हो जाएगा, ठीक है, और तीसरा में आप 3 से गुणा करिएगा तो 36 हो जाएगा। था बारह चौबीस छत्तीस, बारह चौबीस छत्तीस देखिए किसमें दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ठीक है। ध्यान 22 नंबर है one plus two plus three plus dash plus सौ को 8 से विभाजित किया जाए तो शेषफल देखिए यह एपी के सीरीज में है और इसका योग निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, तो एस एन बराबर एन बटा two into two A plus N minus one गुणे क्या होता है, डी होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ए का मान निकालिएगा तो पहला एक हो जाएगा और डी का मान दो में से क्या घटाइएगा एक, तो डी का मान भी कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। एन का मान 100 दिया है आपको, एस एन यानी कि इस पूरा एपी का योग निकाल करके 8 से भाग कर दीजिएगा, भाग कीजिएगा तो शेषफल आपसे पूछा है ना, तो शेषफल आपका 2 आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। यहीं पर आपको यानी कि सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, और इस प्रश्न का सही जवाब 0.3 आ जाएगा अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो, ठीक है। और मैं डिस्कशन तो दे ही देता हूँ पीडीएफ के माध्यम से आप सभी को टेलीग्राम पे, ठीक है ना। चलिए 24 नंबर प्रश्न भी देखिए, यानी कि ट्रिग्नोमेट्री से है, सेक थीटा और टेन थीटा का मान आपसे पूछा गया है, ठीक है। और सेक थीटा बराबर देख लीजिए, इसका वैल्यू एक्स प्लस वन बटा फोर एक्स दे दिया गया है, ठीक है ना, और इसे सॉल्व करने के लिए आपसे पूछा गया है। तो देखिए सेक थीटा का फॉर्मूला आखिर होता क्या है, तो देखिए हाइपोटेनियस बटा कितना होता है, तो बेस होता है, यानी कि कर्ण बटा क्या होता है, तो आधार होता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि सेक जो होता है कॉस का क्या होता है, इनवर्स होता है। अगर आप इस प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा तो आपके प्रश्न का सही जवाब पता है क्या आएगा, तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, आपके प्रश्न का सही जवाब जो आ जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, ठीक है, टू एक्स आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, 25 नंबर, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया? करेंट का प्रश्न है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा आप लोग। 25 नंबर प्रश्न का सही जवाब जो हो जाएगा आपका यानी कि ऑप्शन नंबर यानी कि ए को ध्यान रखिएगा, 28 मई 2023, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 26 नंबर, इटली की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? कौन बनी है प्रथम महिला प्रधानमंत्री? तो ध्यान रखिएगा यानी कि जॉर्जिया यानी कि मेलोनी का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। 27 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है? वर्तमान में पूछा गया यानी कि अभी, ठीक है, मनोज सोनी है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, मनोज सोनी है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 27 नंबर, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष? ये तो हम लोग सॉल्व कर लिए 27 नंबर प्रश्न को। 28 नंबर प्रश्न सॉल्व कीजिए, आईआईटी मद्रास किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिषद स्थापित करेगा? बताइए। तांजानिया में करेगा, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका 29 नंबर, 17वां प्रवासी भारतीय दिवस कब आयोजन किया गया? मतलब कहाँ पर आयोजन किया गया? ध्यान रखिएगा इसका आयोजन जो किया गया था यानी कि मध्य प्रदेश, इंदौर में किया गया था। इंदौर कहाँ पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका 30 नंबर, निम्नलिखित युग्मों में कौन सही नहीं है, यानी कि गलत कौन है? देखिए गलत और सही से संबंधित हमेशा आपसे प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, यानी कि सेबेसियस ग्लैंड पसीना से संबंधित नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 30 नंबर प्रश्न का सही जवाब। चलिए अगला प्रश्न है आपका 31 नंबर, सर्पिल कपाट पाया जाता है, बताइए किसमें पाया जाता है? हृदय से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आप लोग, यानी कि दाएं अलिंद के ऊपरी भाग में, ठीक है ना। चलिए 32 नंबर प्रश्न है, प्राकृतिक रबर निम्नलिखित का बहुलक है। प्राकृतिक जो रबर है ध्यान रखिएगा यानी कि आइसोप्रीन का बहुलक है। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 33 नंबर प्रश्न है, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है। सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण ध्यान रखिएगा नाभिकीय संलयन के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 34 नंबर प्रश्न है, अनिषेक फलन के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार होता है? बताइए कौन सा हार्मोन, ध्यान रखिएगा auxin hormone option number A में दिया गया है। 35 नंबर प्रश्न है, शक्कर के किण्वन से क्या होता है, यानी कि क्या बनता है? ध्यान रखिएगा शक्कर के किण्वन से जो बनता है ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा इथाइल अल्कोहल बनता है, ठीक है, इथाइल अल्कोहल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। 36 नंबर प्रश्न है आपका, देख लीजिए, यानी कि प्रोटीन बनने की अंतिम क्रिया का संबंध किससे है? किससे है? तो ध्यान रखिएगा ट्रांसलेशन से है। ट्रांसलेशन ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा।
सैंतीस नंबर प्रश्न है, यानी कि बैटरियों में इस्तेमाल होने वाला अम्ल, बैटरियों में इस्तेमाल होने वाला जो अम्ल है ध्यान रखिएगा सल्फ्यूरिक अम्ल। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। अड़तीस नंबर प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटित नहीं होती है? कौन सी घटना नहीं घटित होता है? तो ध्यान रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में उपचयन नहीं होता है। ऑप्शन डी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। उनतालीस नंबर प्रश्न है, मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोजन से निष्फलक इस्पात यानी कि स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है? अचुंबकीय जो हो जाता है इसका कारण है ध्यान रखिएगा निकेल। निकेल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन सी में दिया गया है। चालीस नंबर प्रश्न है आपका, वर्णक यानी कि रोडोपेप्सिन किसमें उपस्थित होता है? बताइए। देखिए यह जो उपस्थित होता है ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन ए को मानव नेत्र में यानी कि ह्यूमन हाई आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर, अगर गर्म कॉफी के प्याले को कमर में यानी सॉरी कमरे में धातु की मेज पर रखा जाए तो निम्नलिखित किस तरीके से उसकी ऊष्मा नष्ट होगी? बताइए किस तरीके से होगी। ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी चालन, संवहन, विकिरण और वाष्पन, तीनों ये सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी आपके प्रश्न का सही जवाब। बयालीस नंबर प्रश्न है, अमेरिका के द्वारा पहली बार जापान के किस शहर पर यानी कि परमाणु बम गिराया गया था? ध्यान रखिएगा आप लोग 6 अगस्त 1945 को यानी कि अमेरिका के द्वारा जापान के हिरोशिमा पर गिराया गया था। हिरोशिमा ऑप्शन बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, जबकि 9 अगस्त 1945 को जापान के ही शहर नागासाकी पर बम गिराया गया था, ठीक है। तो पहला पूछा गया, ऑप्शन बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, पितरा ड्यूरा किस देश से संबंधित है? देखिए यह जो संबंधित देश हो जाएगा ना, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, इंपोर्टेंट प्रश्न है ऑप्शन बी, ऑप्शन बी यानी कि जड़ाऊ काम की श्रृंखला, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, शाहजहां जब शासक बना तो मुगल वंश की राजधानी कहाँ थी? मुगल वंश की राजधानी आगरा में हुआ करता था, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। और यहीं पर ध्यान रखिएगा 1638 में अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया था, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से किस वर्ष पटना उच्च न्यायालय की स्थापना? तो 1916 आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। 1916 आपके प्रश्न का सही जवाब होगा 3 फरवरी 1916, ठीक है। चलिए अभी पूछा जाए कि पटना उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो ध्यान रखिएगा sir justice Edward Maynard Deschamps का नाम आप लोग ध्यान रखिए, चैम्प्स का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि चैम्प्स चामियर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो ध्यान रखिएगा के विनोद, के विनोद चंद्रन, आप लोग ध्यान रखिएगा, मद्य निषेध दरोगा के एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी गया था। तो 45 का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, ध्यान रखिएगा। 46 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कि गलत कथन कौन है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए यानी कि क्षुद्रांत की दीवारों में असंख्य रंसाकुर होते हैं जिसके द्वारा पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है, यही क्या है, गलत है। बाकी सब क्या है, सही है। पित्त एक क्षारीय द्रव है जिसमें कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है, बिल्कुल सही है। अमाशय में कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन नहीं होता, यह भी सही है, यानी कि ध्यान रखिएगा, यानी कि आ, सी सही है और बी सही है। ए क्या है आपका गलत है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर कूट के माध्यम से आपको उत्तर बताना है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, शुष्क सेल के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, ठीक है। और देखिए सूची वन दिया गया है और आपका सूची दो दिया गया है, और कूट के माध्यम से आप सभी को देख लीजिए यहाँ पर आंसर बताना है, ठीक है। अब आप सभी लोग सेलेक्ट कीजिए कि इसमें कौन सा सूची का मेल सही होगा, कौन सा गलत होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि अगर बात किया जाए रीढ़ इलेक्ट्रोड का, रीढ़ इलेक्ट्रोड का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा जिंक बर्तन हो जाएगा, यानी कि ए का दो हो जाएगा, ठीक है ना, ए का क्या होगा, दो हो जाएगा, ठीक है। धन इलेक्ट्रोड का बात किया जाए तो कार्बन की छड़ आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि कार्बन की छड़ कहाँ दिया गया है, एक, यानी कि बी का आपका एक हो जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट का अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि सी का तीन हो जाएगा। और यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा मैग्नी यानी कि बी ध्रुवक का अगर बात किया जाए तो इसका चार हो जाएगा। मिला लीजिए आप लोग कूट के माध्यम से इसका आंसर, देखिए नीचे दिया भी गया है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि ए का क्या था दो, बी का एक, सी का तीन और डी का क्या था चार। ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, भारत में विमुद्रीकरण अंतिम बार कब हुआ था? बताइए अंतिम बार कब हुआ था? ध्यान रखिएगा आप सभी लोग 8 नवंबर 2016 को हुआ था, 8 नवंबर 2016 को हुआ था, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। भारत में सर्वप्रथम 1946 आप लोग ध्यान रखिएगा, 1946 यहाँ हम लिख देते हैं, 1946 में विमुद्रीकरण किया गया था, ठीक है। इसके बाद आप लोग ध्यान रखिएगा 1978 में जनता पार्टी की सरकार ने काले धन की समस्या से निपटने के लिए यानी कि 1000 रुपये तथा इससे ऊपर के नोटों को चलने से यानी कि चलन से बाहर कर दिया था, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। उनचास नंबर प्रश्न है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, ध्यान रखिएगा यानी कि ऑप्शन बी एन के सिंह है, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। पचास नंबर प्रश्न है, टोबिन टैक्स लगाया जाता है, किस पे लगाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यह जो टैक्स लगता है यानी कि विदेशी विनिमय लेन देन पर लगता है। ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न है, आईसीसी यानी कि ICC men's T twenty cricketer of the year 2022 किस खिलाड़ी को दिया गया है? देखिए खिलाड़ी को ध्यान रखिएगा सूर्या कुमार यादव को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है ना।
चलिए अगला प्रश्न है आपका बावन नंबर, जरा दृष्टि दोष को दूर करने के लिए निम्न में से किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो जरा दृष्टि दोष के निवारण के लिए आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी द्विफोक्सी लेंस के बने चश्मे का प्रयोग करने की सलाह दिया जाता है। तिरपन नंबर प्रश्न है, मेढक के आमाशय में आयाम पेशी स्तर कहाँ स्थित होते हैं? बताइए कहाँ पर होते हैं? ध्यान रखिएगा लस्य स्तर के नीचे, ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का सही जवाब। चौवन नंबर प्रश्न है, किस प्रकार के उत्तोलक का यांत्रिक लाभ सदैव एक से बड़ा होता है? एक से बड़ा ध्यान रखिएगा द्वितीय श्रेणी के, द्वितीय श्रेणी आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए पचपन नंबर, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सही उत्तर का चयन करने के लिए बोला गया है और देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है, ध्यान रखिएगा। मनुष्य का यानी कि वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? तो होमोसेपियंस, यानी कि ए का चार, ठीक है। मेढक का राना टिग्रीना हो जाएगा, डी का दो हो जाएगा। मोर का क्या हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा पाओक्रिटेटस, यानी कि सी का एक, और ध्यान रखिएगा बाघ का पेंथेरा टाइग्रिस। ठीक है, मिला लीजिए आप लोग आपके कूट के माध्यम से जो आंसर है क्या हो जाएगा। ठीक है, तो जब आप लोग आंसर मिलाइएगा तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ए का चार, बी का तीन, सी का एक और डी का दो। ठीक है, ऑप्शन नंबर यानी कि आपका क्या हो जाएगा, यानी कि पचपन का सही जवाब ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है छप्पन नंबर, निम्नलिखित में से कौन अचालक नहीं है? कौन अचालक नहीं है? ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन डी सेलेनियम, सेलेनियम आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। संतावन नंबर प्रश्न है, बायोफिल्म निम्नलिखित में से जड़ का उदाहरण है, मतलब किस जड़ का उदाहरण है? तो ध्यान रखिएगा बायोफिल्म ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा पर्णमूल, पर्णमूल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अंठावन नंबर प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए और कूटों का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए कूट के माध्यम से सही उत्तर से संबंधित प्रश्न दिया गया है। हाइग्रोमीटर का संबंध किससे हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा हाइग्रोमीटर का संबंध आपेक्षिक आर्द्रता आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, अपेक्षित आर्द्रता। लेक्टोमीटर का अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा लेक्टोमीटर जो हो जाएगा यानी कि दूध का घनत्व, दूध का यानी कि दूध का घनत्व तो आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, पूरा ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। और यहीं पर ध्यान रखिएगा आपेक्षिक घनत्व का अगर मैं बात करूं तो यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि आपेक्षिक जो घनत्व हो जाएगा इसका हाइड्रोमीटर किसमें मापा जाता है, उपकरण हाइड्रोमीटर। और अपेक्षित आर्द्रता हम लोग तो बता दिए हैं कि हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर आप लोग ध्यान रखिएगा, इसमें आप सभी लोग कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, मैं बार बार आप सभी को बता देता हूँ। ठीक है, जब वो प्रश्न समझ में ना आया होगा तो पीडीएफ दिया गया है, एक बार उसको देख लीजिएगा। ठीक है ना, तो देखिए आपके अंठावन नंबर प्रश्न का सही जवाब ए का तीन, बी का एक, सी का चार और डी का दो होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए उनसठ नंबर प्रश्न है, मैथ से संबंधित प्रश्न दिया गया है, ठीक है, और आप सभी जानते हैं कि आयत से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। तो आयत एक बनाइएगा तो आयत में लंबाई होता है, इसका चौड़ाई होता है, ठीक है। प्रश्न है कि आयतकार हॉल की चौड़ाई उसकी लंबाई की क्या है, तीन चौथाई है, क्या है, तीन चौथाई है। तो लंबाई को मान लीजिए आपका लंबाई हो जाएगा एल, ठीक है, लंबाई क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, ठीक है। और चौड़ाई क्या हो जाएगा, चौड़ाई देखिए कितना चौथाई, तो तीन चौथाई है, तो ध्यान रखिएगा तीन बटा चार एल हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन बटा चार एल। अब देखिए फर्श का क्षेत्रफल पूछा है, तो फर्श का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, आप लोग देख लीजिए, मतलब यानी कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो एल गुणे कितना, थ्री एल बटा कितना कीजिएगा, फोर। और यह फर्श जो है यानी कि इसका क्षेत्रफल कितना मीटर दिया है, यानी कि सात सौ यानी कि अड़सठ, तो सात सौ अड़सठ के बराबर कर दीजिए। अब देखिए यहाँ से आप एल का मान निकाल लीजिए तो लंबाई और चौड़ाई निकल जाएगा, और लंबाई चौड़ाई का अंतर आप लोग आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उनसठ का सही जवाब आपका ऑप्शन ए आ जाएगा आठ मीटर, ठीक है ना। मैथ से संबंधित प्रश्न जो भी है आप लोग पीडीएफ के माध्यम से एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर मान लीजिए कोई ए व्यक्ति है और एक काम करता है बीस दिन में और बी करता है आपका यानी कि तीस दिन में, ठीक है। और इसका देखिए पूरा टोटल काम निकालिए, इसका एलसीएम निकाल दीजिए साठ हो जाएगा, ठीक है। इसकी कार्य करने की क्षमता जो हो जाएगा यानी कि तीन हो जाएगा, इसका दो हो जाएगा, यानी कि तीस से साठ में भाग कर दीजिएगा तो ठीक है ना। तो आप लोग ऐसे प्रश्न को सॉल्व कर लीजिएगा, नहीं समझ में आए तो पीडीएफ से एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब आ जाएगा नब्बे दिन, ठीक है ना। हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे जीके और जीएस पे, ठीक है ना। इकसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित है। और मैथ जितना आप प्रैक्टिस कीजिएगा उतना ही आपसे सॉल्व होगा, ठीक है। मैथ आपका प्रैक्टिस मांगता है, तो एसिटिक अम्ल हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, ठीक है ना। बासठ नंबर प्रश्न है, यदि दोलन स्प्रिंग पर आधारित घड़ी गहरी खाने में ले जाई जाए तो उस पर निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव पड़ेगा। प्रभाव से संबंधित प्रश्न ध्यान रखिएगा, वह मंद पड़ जाएगी, ठीक है। ऑप्शन ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है तिरसठ नंबर, यदि मूत्र में एल्बुन यानी कि एल्बुमिन आ रहा हो तो ऐसे व्यक्ति के निम्नलिखित में से किस एक अंग के फेल हो जाने से पीड़ित होने की संभावना होती है। बताइए तिरसठ का सही जवाब क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, तिरसठ का सही जवाब ऑप्शन बी आ जाएगा, ब्रिक आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। दूध उदाहरण है एक, देखिए दूध किसका उदाहरण है, तो आप सभी जानते हैं दूध इमल्सन का उदाहरण है। ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। इंग्लिश से संबंधित प्रश्न दिया गया है आपका, देख लीजिए यहाँ पर, यानी कि चूज द करेक्ट यानी कि question tag from the option, ठीक है। Let us go dash dash, बताइए यहाँ पर किसका यूज होगा, मतलब उपयोग होगा।
ध्यान रखिएगा आप लोग, पैंसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब जो हो जाएगा यानी कि ऑप्शन सी हेड अस हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न, सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पैंसठ नंबर प्रश्न है ना, तो option A shall we we हो जाएगा, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए छियासठ नंबर प्रश्न है, make the adverb from the word यानी कि फास्ट, ठीक है, सॉरी फास्ट बोला है, फास्ट का पूछा गया है, ध्यान रखिएगा यानी कि फास्ट अपने आप में क्या है, एक एडजेक्टिव है, ठीक है, और एडवर्ब दोनों है, ठीक है, तो इसके लिए फास्ट ही आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सड़सठ नंबर प्रश्न है, अंगूर का किण्वन करना एक डैश है। देखिए इसका किण्वन जो होता है ध्यान रखिएगा रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए अड़सठ नंबर है, मानव मस्तिष्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए मस्तिष्क हृदय गति को नियंत्रित करने के लिए उत्तरदायी है, सही है, या मस्तिष्क के यानी कि शरीर के संतुलन के लिए उत्तरदायी है, यह भी सही है, दोनों कथन सही है, एक और दो दोनों सही है। ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? देखिए विद्युत को जो यांत्रिक में बदलता है ना, हमेशा आप लोग ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, मोटर बदलता है, ठीक है, मोटर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, एक सत्तर नंबर, ए रिपोर्ट और अकाउंट is an, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब, ध्यान रखिएगा। तो ध्यान रखिएगा यानी कि ऑप्शन सी इंफॉर्मेशनल वर्क हो जाएगा, ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, common formats for report writing are, बताइए इस प्रश्न का सही जवाब, ध्यान रखिएगा इकहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन देख लीजिए यानी कि बी हो जाएगा, मेथड और इंफॉर्मेशन सॉरी इंट्रोडक्शन, ठीक है, यानी कि बोथ ए और बी दोनों होगा, ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब। बहत्तर नंबर प्रश्न है आपका, यानी कि मैनरहीम रेखा किन दो देशों के बीच की सीमा बनाती है? देखिए यह जो रेखा सीमा बनाती है ना, ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन डी को रूस और फिनलैंड, रूस और फिनलैंड आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। जर्मनी और फ्रांस के बीच सीमा रेखा कौन है? तो ध्यान रखिएगा मैगी नॉट रेखा है, ठीक है, मैगी नॉट रेखा है। यूएसए और कनाडा अगर आपसे पूछ ले, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा उनचासवीं समानांतर रेखा, ठीक है, उनचासवीं समानांतर रेखा। और यहीं पर जर्मनी और पोलैंड अगर आपसे कभी पूछे एग्जाम में तो ध्यान रखिएगा हिंडनबर्ग रेखा, ठीक है, चारों के चारों इंपोर्टेंट है। तिहत्तर नंबर प्रश्न है, रक्त में जल की मात्रा लगभग कितनी होती है?
देखिए रक्त में अगर जल की मात्रा पूछा जाए तो आप सभी जानते हैं रक्त में जल की मात्रा लगभग 90% होता है, ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं प्लाज्मा जो होता है यह हल्के पीले रंग का तरल होता है तथा रुधिर का 55 से कितना 60%, मतलब 55 से 60% होता है, और इसमें 90 से लेकर के 92% क्या होता है तो जल ही होता है, ठीक है। चलिए 74 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित का में कौन सा मोनोसेकेराइड का उदाहरण है? मोनोसेकेराइड, देखिए मोनोसेकेराइड का बात किया जाए तो ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और यानी कि गैलेक्टोज हो जाएगा। ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 75 नंबर प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पूर्वोत्तर भारत के पहले एम्स का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? पहले एम्स का उद्घाटन जो किया गया है आप सभी ध्यान रखिएगा, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए गुवाहाटी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए 76 नंबर प्रश्न है, बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के द्वारा निम्नलिखित में से किसको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? देखिए यह जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया मैथिली ठाकुर का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 77 नंबर प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया, मतलब कब किया गया? देखिए इसका जो गठन किया गया था ना, ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यानी कि 1936 आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, 1936 आप लोग ध्यान रखिएगा। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का पहला अधिवेशन अगर आपसे पूछे तो ध्यान रखिएगा लखनऊ में हुआ था, और इसके अध्यक्ष पहले पूछ लेना तो नेता ध्यान रखिएगा सहजानंद सरस्वती का नाम, ठीक है। ऑप्शन ए आपके 77 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 78 नंबर प्रश्न है, बिहार के किस क्षेत्र में लोटा विद्रोह हुआ था? देखिए लोटा विद्रोह से प्रश्न अगर पूछे तो ध्यान रखिएगा यानी कि 1856 के बिहार के मुजफ्फरपुर के क्षेत्र में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा यानी कि सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 79 number, change the word strength into main verb आपसे पूछा है। देखिए मेन वर्ब पूछा गया है तो प्रश्न में दिया गया जो स्ट्रेंथ है एक प्रकार का नाउन है, ठीक है। मेन वर्ब में बदलने के लिए सफिक्स के रूप में क्या लगाना पड़ेगा, ई एन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी स्ट्रेंथेन हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। प्रश्न है 80 number, choose the meaningful prefix dash balance, ध्यान रखिएगा यानी कि इम्बैलेंस हो जाएगा, यानी कि इम्बैलेंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, I am इसका प्रयोग होगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 81 number, the appropriate synonym of the word यानी कि अचीव का पूछा गया है आपसे। देखिए अचीव का जब पूछा गया है ना तो ध्यान रखिएगा यानी कि अटेन होगा आपके ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अचीव का जो साइनोनियम होगा अटेन होगा, जिसका हिंदी अर्थ क्या होता है प्राप्त करना, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए 82 नंबर प्रश्न है, प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी? तो ध्यान रखिएगा प्रथम राजधानी का अगर बात किया जाए तो इसकी राजधानी जो थी ध्यान रखिएगा यानी कि गिरिब्रज, यानी कि गिरी व्रज आप लोग ध्यान रखिएगा, जो कहीं भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। वैशाली की राजधानी कहाँ थी? वज्जी, वज्जी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चंपा का अंग था, ठीक है, और कौशाम्बी का क्या था? तो वत्स आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला तिरासी नंबर प्रश्न मैथ का है और देखिए इसका सही जवाब बीस हजार रुपया हो जाएगा, सॉल्व कीजिएगा तो, ठीक है। साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज से प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, देख लीजिएगा एक बार आप लोग टॉपिक को, ठीक है। ऑप्शन ए चौबीस सौ रुपया इस प्रश्न का सही जवाब आएगा। अगला प्रश्न भी मैथ से है और इस प्रश्न का सही जवाब अगर आप सॉल्व किए होंगे तो इसका सही जवाब जो आया होगा ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है, यानी कि ए दो हज़ार रुपया, यानी कि दो हज़ार आ जाएगा, ठीक है, रुपया नहीं। छियासी नंबर प्रश्न है, सेल जिसमें जीवाश्म होते हैं डैश कहलाते हैं। देखिए जीवाश्म वाले सेल को क्या कहा जाता है? तो अवसादी सेल, ठीक है। सतासी नंबर प्रश्न है, पृथ्वी की सबसे पतली परत। देखिए पतली परत का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा परपट्टी हो जाएगा, ठीक है, परपट्टी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए अठासी नंबर, निम्न में से कौन अंतर्जनित बल का उदाहरण नहीं है? देखिए अंतर्जनित बल का उदाहरण नहीं पूछा गया है, ध्यान रखिएगा पवन, पवन आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, कांवर झील बिहार के किस जिले में है? तो देखिए कांवर झील जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा बेगूसराय में है, ठीक है, बेगूसराय आप लोग ध्यान रखिएगा। और बिहार का पहला रामसर स्थल भी क्या है? कांवर झील है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। कुशेश्वर पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा दरभंगा में है, ठीक है, दरभंगा में हो जाएगा। और गोगाबिल झील पूछे तो कटिहार आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है ना। और जगतपुर झील पूछे तो भागलपुर में हो जाएगा, ठीक है। नब्बे नंबर प्रश्न है, दुर्गावती जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? देखिए दुर्गावती ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि ऑप्शन बी रोहतास में स्थित है। रोहतास आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए इक्यानवे नंबर इंग्लिश से है, voice of the unwanted girl was written by, मतलब इसका लेखक आपसे पूछ लिया गया, ठीक है ना। देखिए लेखक जब पूछा गया तो ध्यान रखिएगा निकी सुजाता भट्ट का नाम ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। बानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा और हृदय कहा है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार आप लोग ध्यान रखिएगा, बानवे नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। और किस अनुच्छेद में आता है तो अनुच्छेद बत्तीस में आता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तिरानवे नंबर प्रश्न है, मुखिया या ग्राम पंचायत के सदस्य बनने हेतु न्यूनतम आयु सीमा कितनी? तो इक्कीस वर्ष सभी लोग जानते हैं, ऑप्शन बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। चौरानवे नंबर प्रश्न है, किस राज्य को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है? देखिए टाइगर स्टेट के नाम से ऑप्शन सी मध्य प्रदेश को जाना जाता है, ठीक है। चलिए पंचानवे नंबर प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस फंड यानी कि फंक्शन कुंजी का अनुप्रयोग विंडो को बंद करने के लिए किया जाता है? कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न है, ध्यान रखिएगा एफ फोर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना।
चलिए अगला प्रश्न है छियानवे नंबर, बिना पढ़ा हुआ अंश वाक्य के लिए एक शब्द है, बताइए क्या है। ध्यान रखिएगा यानी कि अ अपठित हो जाएगा, अपठित हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। संतानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध बर्तौनी वाला शब्द, देखिए शुद्ध बर्तौनी वाला शब्द आपसे पूछे तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए श्रृंखला हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है अंठानवे नंबर, गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ। यह प्रश्न भी पूछा भी गया था लगभग बिहार मद्य निषेध दरोगा के एग्जाम में। देखिए गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा यानी कि थोड़े शब्दों में बहुत कुछ कह देना, ऑप्शन बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। निन्यानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है। शुद्ध में यानी कि सही वाक्य आपसे पूछा है, यानी कि रेखा ने भोजन कर लिया, यही क्या है, शुद्ध सेंटेंस है। ऑप्शन डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। और हंड्रेड नंबर प्रश्न आपके प्रैक्टिस सेट नंबर चार का यह लास्ट प्रश्न है, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो ध्यान रखिए कल विद्यालय बंद रहेगा, यही आपका वाक्य क्या है, शुद्ध है। तो प्रैक्टिस सेट नंबर चार के माध्यम से हम लोगों ने सौ के सौ प्रश्नों को कंप्लीट किया। आप सभी बताइए ईमानदारी पूर्वक कि आपका सौ प्रश्न में स्कोर आपका कितना हो पाया है, ठीक है। साथ ही साथ इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा किसी स्टडी ग्रुप अपने फ्रेंड्सों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऐसे प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के लिए ज़रूर चैनल से जुड़ जाइए। सेशन को लाइक नहीं किए हैं तो अपना एक लाइक यानी कि अपना अटेंडेंस जरूर बना दीजिएगा, ठीक है। और देखिए सेशन से संबंधित कोई भी अगर आपको सुझाव देना हो तो ज़रूर आप सभी लोग यानी कि कमेंट में हमें बताइएगा, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।